हेलो फ्रेंड्स, आज का पहला क्वेश्चन लिए चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा 15। ही फाउंड इट डिफिकल्ट, उसे यह चीज करने में मुश्किल हुई। अगर आपको कोई काम करने में मुश्किल हो रहा है तो आप ऐसा बोल सकते हैं I find it difficult to do something, यानी मुझे इस काम करने में मुश्किल हो रही है। तो क्या मुश्किल हो रही है? ही फाउंड इट डिफिकल्ट, उसको ऐसा मुश्किल हुआ to adapt to the changed circumstances. Circumstances का मतलब है परिस्थितियां और चेंज्ड का मतलब होता है परिवर्तित, यानी यहां जो चेंज्ड है वो एक एडजेक्टिव है, वो एक कोई वर्ब नहीं है। चेंज जैसे वर्ब भी यूज लेते हैं, चेंज जैसे नाउन भी लेते हैं, बट किसी भी, अ, वर्ब का थर्ड फॉर्म जो है कभी-कभी एज एडजेक्टिव काम आता है। यानी यहां पे चेंज्ड सर्कमस्टांसेस की बात कर रहे हैं, तो यहां पे कह रहा है कि भी बदले हुए सर्कमस्टांसेस में उसको अडेप्ट करना मुश्किल हो गया। अडेप्ट का मतलब क्या होता है? अनुकूलन होना। अनुकूलन होना का मतलब क्या होता है भाई? अनुकूलन होने का मतलब है जैसी कोई चीज चल रही है उसके अनुरूप ढल जाना, उसके अनुसार ढल जाना। यानी अगर मैं ऐसा कहूं कि यहां पे ऐसा कहा जा रहा है भाई परिस्थितियां बदल रही है लेकिन उसके अकॉर्डिंग मैं नहीं ढाल पा रहा हूं अपने आप को, वो ऐसा व्यक्ति कह रहा है, राइट। ये तो हो गया इसका मीनिंग। अब एरर की बात करते हैं। चलिए दोस्तों, एरर ये कह रहा है he found it difficult to adapt. Adapt किसको? खुद को। So adapt himself to the changed circumstances. Adapt शब्द के बाद हिमसेल्फ आ जाएगा। बहुत सारी बात अडेप्ट, अडॉप्ट और अडेप्ट के बारे में बता चुका हूं, उसके बारे में जिक्र नहीं करते। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं आप सभी के लिए एक बहुत ही शानदार किताब objective general English by SP Bakshi. दोस्तों sp bakshi सर की जो किताब है ना, ये लगातार हम लोग करवाते जा रहे हैं और आप लोग करते जा रहे हैं और एक्चुअली सीरीज आगे बढ़ती चली जा रही है। बस आप इसी तरीके से जुड़ी रहिएगा, एक एक चीज को, एक एक वर्ड, एक एक सेंटेंस, एक एक लाइन, एक एक, अ, यूं समझ लीजिए पैराग्राफ, क्या पूरी किताब का हर एक पेज आपके लिए कंप्लीट सॉल्व करवाया जा रहा है, थ्योरी को बताया जा रहा है, क्वेश्चंस करवाए जा रहे हैं, एक्सरसाइज करवाई जा रही है, रिव्यू एंड रिवीजन एक्सरसाइज को भी मैंने मिस नहीं किया है। बस आप इसी तरीके से बने रहिए दोस्तों, आप ही का प्यारा चैनल है ये Digital Tyari. चलिए आगे बढ़े हम। आगे बढ़ने से पहले हम लोग खाएंगे आज की मिठाई। दोस्तों आज की मिठाई क्या आपने खाई? आज का वर्ड दोस्तों डैस्टर्डली। देखिएगा डैस्टर्डली किसे कहा जाता है? डैस्टर्डली कहा जाता है डेस्पिकेबली कावर्डली। डेस्पिकेबली कावर्ड का मतलब होता है बहुत ज्यादा डरपोक बनके, बहुत ज्यादा कायरता से। एडवर्ब है मतलब बहुत ज्यादा कायरता से कोई काम हुआ हो। द अनप्रोवोक्ड, जिसने प्रोवोक नहीं किया, and dastardly attack. Dastardly attack का मतलब क्या होता है? उसने पीछे से वार किया, कायरता से वार किया, डरपोक बन के वार किया, By Japan on December seventh. सात दिसंबर को जापान ने जो वार किया था वो डेस्पिकेबली कावर्डली अटैक था, यानी कि डैस्टर्डली अटैक था, यानी वो जो अटैक था वो कायरता का निशानी थी। एग्जाम्पल भी देख सकते हैं दोस्तों, कायर वाला या फियरफुल वाला। चलिए, तो ये तो हो गया हमारा एडजेक्टिव और इसका प्रयोग आप एक सेंटेंस में करेंगे। हम लिए चलते हैं आगे आप लोगों को क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ। 16 में कह रहे हैं एनी ऑर्डर, कोई भी प्रकार का order which curbs a police officer. वैसे कर्ब्स, पुलिस ऑफिसर को कर्ब कैसे करते हैं? सी यू आर बी, कर्ब का मतलब होता है curtail, C U R T A I L. Curb का मतलब कर्टेल और कर्टेल का मतलब है कम करना, कोई चीज की वैल्यू को कम करना। फ्रॉम डूइंग हिज ड्यूटी, उसकी ड्यूटी को, अम, रोकने के लिए, इज इटसेल्फ, वह खुद ही जो ऑर्डर है ना, unlawful and should not be obeyed. वो तो जो ऑर्डर है ना वो खुद ही अनलॉफुल है, वो लीगल है ही नहीं, वो इलीगल है, वो कानून के खिलाफ है, ऐसा ये कहना चाह रहा है। And should not be obeyed, उसे तो उसका पालन ही नहीं करना चाहिए, ऐसा कहना चाह रहा है। तो वापस देखिए सेंटेंस कह रहा है कि भाई कोई भी ऑर्डर जो पुलिस को रोके, और पुलिस को रोकने के लिए कहते हैं दोस्तों प्रिवेंट। प्रिवेंट का मतलब होता है कोई काम करने से रोकना, तो ये कह रहा है प्रिवेंट। अच्छा कैसे मुझे पता चला? मुझे फ्रॉम से पता चला, प्रिवेंट फ्रॉम डूइंग समथिंग, ये काम करने से रोकने को कहते हैं प्रिवेंट फ्रॉम। तो यहां पे हो जाएगा कि कोई भी ऑर्डर जो पुलिस ऑफिसर को रोके अपनी ड्यूटी करने के लिए, वह ऑर्डर स्वयं इटसेल्फ अनलॉफुल है, वह गैर कानूनी है, वह नहीं पालन कर लेना चाहिए। यानी क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर आ जाएगा बी फॉर बॉम्बे। चलिए क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं दोस्तों। आफ्टर द सक्सेसफुल परफॉर्मेंस, यानी जो एकदम सफलतापूर्ण परफॉर्मेंस हुई किसकी, ऑफ द ग्रेट एक्टर, एक बहुत ही महान एक्टर की, वॉज ओवर, जैसे ही वो पूरी हुई, खत्म हुई, जैसे ही एक बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस खत्म हुई एक महान एक्टर की, there was a thunder struck applause. Thunder struck, thunder होता है दोस्तों बिजली की गड़गड़ाहट, स्ट्रक यानी बिजली गिर गई किसी पर। अप्लॉज, अप्लॉज का मतलब होता है वैसे तो वाहवाही, प्रशंसा, लेकिन एक्चुअली यहां पे तालियों की गड़गड़ाहट की बात हो रही होगी। फॉर अ फ्यू मिनट्स, कुछ मिनटों तक ऐसा हुआ, तो तालियों की गड़गड़ाहट के लिए शब्द आता है थंडरस अप्लॉज। थंडरस अप्लॉज का मतलब है गड़गड़ाहट, गर्जना करता हुआ एकदम जबरदस्त।
चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ। ही इज सो हैंडसम, वह इतना हैंडसम है that people turn round to look at him, लोग तो मुड़ मुड़ के उसे देखते हैं कि भाई इतना हैंडसम कैसे है ये। होते हैं कुछ लोग ऐसे भी हैंडसम होते हैं, बट क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिएगा, वो इतना हैंडसम है दोस्तों, अगर मैन नहीं लिखा होता ना, सो हैंडसम दैट, हैंडसम अकेला एडजेक्टिव होता तो हम क्या लगाते, so handsome that, but man लिखा हुआ है तो ऑप्शन में वेरी और टू तो आएगा नहीं, क्योंकि टू आएगा तो फिर टी ओ टू आएगा। यहां पे आएगा सच हैंडसम मैन, वह इतना हैंडसम मैन है कि लोग जो हैं उसको देखने के लिए बार बार मुड़ते हैं, ऐसा ये स्टेटमेंट कहना चाह रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 19 क्या कहना चाह रहा है। दे कंटिन्यूड, उन्होंने जारी रखा, to work in the field, उन्होंने फील्ड में कार्य करना जारी रखा, despite of the heavy rains. Despite शब्द के बाद ऑफ तो आता ही नहीं है, हैवी रेन्स का मतलब होता है भारी वर्षा के बीच में भी, भारी वर्षा के बावजूद भी उन्होंने काम करना जारी रखा, रोका नहीं, विचलित नहीं हुए। तो दोस्तों इंस्पाइट ऑफ आ जाएगा, यही सही आंसर है। इवन इट की जरूरत ही नहीं है, ऑल्दो यानी हालांकि की जरूरत नहीं है, हम तो इतना कह रहे हैं के बावजूद। इंस्पाइट शब्द के बाद ऑफ आता है, डिस्पाइट के बाद नहीं आता है। इंस्पाइट ऑफ और डिस्पाइट के बाद सीधा। तो यहां पे क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर हो जाएगा ए। 20 देखते हैं दोस्तों, she has a passion. Passion का मतलब होता है जुनून। एक ऐसा जुनून हमें होना चाहिए कि कोई एग्जाम क्यों ना हो दोस्तों, आप जिस एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं उसको सोते उठते खाते पीते हर जगह हर समय दिमाग में घर कर जाना चाहिए, दूसरी बात ही हमें ध्यान में नहीं आनी चाहिए, उसे कहते हैं पैशन। और ऐसा पैशन अगर आप जगा पाए दोस्तों, कोई दुनिया की ताकत नहीं है जो आपको उस एग्जाम को क्रैक करने से रोक पाए। हम यहां कह रहे हैं उसका पैशन किसका था, म्यूजिक का। तो म्यूजिक का पैशन होता है दोस्तों, पैशन फॉर, याद कर लो, लिख लो कॉपी के अंदर, पैशन शब्द के साथ फॉर लगाना है। चलिए और आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आज का लास्ट क्वेश्चन करते हैं। और लास्ट क्वेश्चन करने से पहले ये जरूर कहना चाहूंगा दोस्तों, सब्सक्राइब करिए ये चैनल जो sp bakshi के लिए हमने तैयार किया है, ये चैनल जिसका नाम Digital Tyari है दोस्तों, इसमें sp bakshi के अलावा भी कुछ किताबें हमने सॉल्व करा रखी हैं, उसके अलावा कई सारी शॉर्ट ट्रिक्स, कई सारे इंग्लिश के ग्रामर रूल्स, कई सारी ऐसी चीजें हैं जो आपके लिए बहुत उपयोगी साबित हो सकती है। तो अभी शेयर करें और अभी सब्सक्राइब करें। चलिए, विल यू लैंड मी, क्या मुझे उधार दोगे? बोरो का मतलब होता है उधार लेना और लैंड का मतलब है उधार देना। और मुझे चाहिए तो तुम दोगे, you lend me few rupees in this hour of need.
जरूरत के इस घड़ी में, यहां पे आवर का मतलब घंटा नहीं है, जरूरत के इस घड़ी में क्या तुम मुझे कुछ पैसे दोगे? तो यहां पे एक बात ध्यान रखना है दोस्तों, यहां पे फ्यू रुपीज लिखा हुआ है। फ्यू रुपीज का प्रयोग वहां करते हैं जब नेगेटिविटी है, फ्यू रुपीज का वहां प्रयोग करते हैं जब न के बराबर है। हमें तो यहां पॉजिटिविटी चाहिए, भाई मुझे पैसे चाहिए तो तुम कुछ दोगे क्या? चाहिए कम इसलिए फ्यू लगाया, लेकिन पॉजिटिव वाला फ्यू चाहिए तो उसे कहते हैं a few. Can you lend me a few rupees, कुछ पैसे लाके दे सकते हो क्या? क्वेश्चन नंबर 21 का आंसर सी हो जाएगा और उससे आपको समझ आएगा किस तरीके से क्वेश्चन करना है। दोस्तों सेंटेंस इंप्रूवमेंट के लगातार एक क्वेश्चन करते जा रहे हैं, सीरीज चलती जा रही है, आप भी इस सीरीज में जुड़ जाइए, अच्छे से तैयारी करिए, सारे क्वेश्चन को एक बार स्वयं करिए। Thank you and take care.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.